हेलो स्टूडेंट्स, आज का वीडियो होने वाला है बहुत ही ख़ास, क्योंकि आज हम चर्चा करेंगे एग्ज़ाम की। तो जिसने भी तैयारी की है, अच्छी तैयारी की है, उनके लिए तो बेस्ट ऑफ लक, क्योंकि उन्होंने तो तैयारी कर ली और अपना सारा का सारा जो सब्जेक्ट था, सिलेबस था, सारा का सारा कवर कर लिया, तो उनके लिए तो बहुत ही बढ़िया बात है। लेकिन ऐसे बच्चे बहुत कम होते हैं, ऐसे बच्चे सौ में से ये मानो कि बीस तीस परसेंट ही होते हैं ऐसे बच्चे जो सारा का सारा सिलेबस टाइम पे कवर कर लेते हैं। और बीस पच्चीस परसेंट बच्चे ऐसे भी होते हैं, बोलते हैं कि हाँ कल करेंगे कल करेंगे, और कल कभी किसी का आता नहीं है। और वो सोचते हैं कि एग्ज़ाम अभी तो आए नहीं है और एग्ज़ाम आएंगे तो हम तैयारी कर लेंगे। और फिफ्टी परसेंट बच्चे ऐसे होते हैं जिनको काम होते हैं, किसी की शादी कर दी जाती है बच्चों की, वो रह जाती हैं बच्चियां बेचारी, और उनका सिलेबस नहीं हो पाता। और सिलेबस ना होने के कारण फिर क्या होता है कि लास्ट में जब उनके एग्ज़ाम आते हैं तो वो बहुत ही ज़्यादा क्या हो जाती हैं, गंभीर हो जाती हैं कि अब क्या करें, अब तो सिलेबस भी पूरा नहीं हुआ, कुछ भी पढ़ा नहीं है और एग्ज़ाम पास आ गए, तो क्या पढ़ें क्या ना पढ़ें। फिर वो क्या करते हैं, ये बुक है, बुक को उठाती हैं और बुक को उठा के ऐसे पलटते रहते हैं कि क्या करें, ये तो इतनी मोटी बुक है, इस इतनी मोटी बुक में से क्या याद करें और क्या ना करें, तो उनके कन्फ्यूज़न रहता है। तो आज उनका कन्फ्यूज़न दूर करने के लिए ये वीडियो बनाई गई है। तो ऐसे बच्चे हताश ना हों बिल्कुल भी, और वो एक हफ्ते के अंदर अंदर पास होना ही नहीं, पास होने से अच्छे नंबर भी ला सकते हैं, बहुत ही बढ़िया नंबर भी लेके आएंगे। जो strategy मैं आपको बताऊंगी उस strategy से अगर वो बच्चे तैयारी करेंगे तो वो पास पास नहीं बल्कि अच्छे नंबर भी लेके आएंगे। तो चलो शुरू करते हैं अपनी आज की ये वीडियो। एग्ज़ाम के लिए है तो आपके बाईस यानी अप्रैल के सेकंड वीक में बता रहे हैं एग्ज़ाम। तो उस एग्ज़ाम की तैयारी हम कैसे करेंगे? जिन बच्चों ने जो कर लिया अपना, जो बच्चे अपनी तैयारी कर रहे हैं वो तो सही है, लेकिन जो बच्चे रह गए हैं, पीछे पिछड़ गए हैं कि उन्होंने कुछ भी नहीं किया, सिलेबस देखा ही नहीं और अब अचानक से एग्ज़ाम आ गए तो एक दो वीक बचा है एग्ज़ाम का, तो कैसे की जाए। तो उसके लिए मैं पहले तो आपको कॉन्सेप्ट, ये जो आपका कॉन्सेप्ट है ये क्लियर होना चाहिए कि आपकी यूनिट है चार। देखो एक यूनिट ये है, A section, B section, C section और आपकी डी सेक्शन। तो इन चारों में से पहले क्या होता था कि इन चारों में से आपके प्रत्येक यूनिट से दो दो क्वेश्चन आते थे, दो ए यूनिट से, दो बी से, दो सी से और दो डी यूनिट से क्वेश्चन आते थे। आठ नौ क्वेश्चन आते थे। एक क्वेश्चन होता था कंपलसरी, जो अभी भी होगा आपका एक कंपलसरी होगा, उसमें आपको जैसे सात आठ क्वेश्चन छोटे छोटे क्वेश्चन दिए जाएंगे और उन वो दो दो नंबर के होते हैं, तो प्रत्येक में से आपको छः क्वेश्चन करने होंगे, उसमें से छः क्वेश्चन होंगे। एक क्वेश्चन बारह नंबर का होगा आपका और टोटल पाँच क्वेश्चन करने होते हैं आपको, और पांच क्वेश्चन टोटल, जिसमें से एक छोटा होगा और चार लॉन्ग क्वेश्चन होंगे, तो वो एक तो कंपलसरी रहेगा। और जो चार क्वेश्चन वो चारों यूनिट से करने होते थे, चारों यूनिट से करने होते थे। तो अब की बार कोरोना की वजह से थोड़ा सा चेंज कर दिया, वो आप लोगों के लिए भी बेनिफिट है। क्या चेंज कर दिया? पहले क्या था, प्रत्येक यूनिट से दो दो क्वेश्चन आते थे। तो पहले प्रत्येक यूनिट से जो दो क्वेश्चन आते थे उसमें से एक करना होता था। ध्यान दो कि प्रत्येक यूनिट से दो क्वेश्चन आते थे लॉन्ग, और दो क्वेश्चन में से क्या करना होता था, एक क्वेश्चन करना होता था। उसमें लिखा होता था कि unit A, unit B, unit C और यूनिट डी। तो अब की बार कोरोना के चलते क्या किया गवर्नमेंट ने, ये सारी ए बी सी डी ये सारे के सारे सेक्शन हटा दिए गए हैं और आप चाहे ऊपर की दो यूनिट या लास्ट की सी और डी यूनिट, कोई भी यूनिट करोगे तो उसमें क्या बता दिया कि आप किसी भी यूनिट से आप कोई भी चार क्वेश्चन करो तो ये आपके लिए प्लस पॉइंट है, बहुत ही बढ़िया। क्योंकि इसमें आपकी वैसे भी आप बुक तो मैं वैसे भी करवा देती है आपकी, अगर यूनिट वाइज भी होता तो। और अब बिना यूनिट के कोई भी चार क्वेश्चन करोगे तो आप कोई भी दो यूनिट कर लोगे। अब दो यूनिट की बात आए तो मैम आप बोलोगे कि मैम ये तो दो यूनिट भी बहुत बढ़िया है, क्योंकि देखो फर्स्ट यूनिट में छः लेसन है, सात लेसन है, फर्स्ट यूनिट में सात लेसन है और ये सारे के सारे क्या हैं, इंडियन Geography का जो फिजिकल स्ट्रक्चर है वो है, तो थोड़ा ये बच्चों को हैवी लगता है। और दूसरे में देखें तो सेक्शन बी में तीन लेसन है, तो इसको भी हम कम करेंगे तो कम कैसे करेंगे, देखो प्रत्येक में से अब ये तो है ही नहीं कि प्रत्येक में से दो दो क्वेश्चन हर दो में से एक करना है। आपके आपके टोटल नाइन क्वेश्चन होंगे, एक क्वेश्चन आपका कंपलसरी होगा जो छोटा होगा, और जो चार क्वेश्चन है वो कोई सी भी यूनिट से भी करो, आप चार क्वेश्चन करो, उसमें ये नहीं है कि आपको ये भी करना है। आप दो यूनिट इससे बेटर है, पूरी बुक करोगे उससे बेटर क्या रहेगा, आप दो यूनिट कर लो, दो यूनिट आप कर लो। तो दो यूनिट भी कौन सी करें, देखो ऊपर वाली करोगे तो ऊपर वाली आपको थोड़ी हैवी लगेगी, सात लेसन है ऊपर वाली में फर्स्ट यूनिट में, तो सात लेसन में कम से कम बारह तेरह क्वेश्चन बनते हैं, ठीक है। तो इससे बेटर हम क्या देखेंगे, कोई इजी हो आपके जो चार सेक्शन है ए बी सी और डी सेक्शन है आपका, इनमें से हमने ये देखना है। पहले तो ये देखेंगे कि सबसे कम लेसन किसमें है, तो देखो सबसे कम लेसन आपके बी सेक्शन में है, ये देखो थोड़ा सा बी सेक्शन में सबसे कम है। तो इसमें एक तो जनसंख्या का वितरण, घनत्व, वृद्धि और संगठन है, दूसरा प्रवास है, प्रवास में आपका एक ही क्वेश्चन बनता है, दूसरा मानव बस्ती है नगरीकरण का स्तर, इसमें आपके दो क्वेश्चन बनते हैं, एक तो मानव बस्तियों पे एक नगरीकरण पे, ठीक है। एक तो आपकी सबसे छोटी यूनिट ये होगी, तो तीन लेसन आप ये कर लोगे सेक्शन बी के, और तीन लेसन ये देखो आपके सेक्शन डी के भी तीन ही लेसन है, विनिर्माण उद्योग है, परिवहन संचार है और अंतर्राष्ट्रीय व्यापार है। अंतर्राष्ट्रीय व्यापार पे भी एक ही क्वेश्चन बनता है। परिवहन का देखोगे इसमें रेलवे परिवहन, सड़क परिवहन दो हैं, ये ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। और विनिर्माण उद्योग में आपको दो तीन उद्योगों के जो दो तीन उद्योग हैं वो इम्पोर्टेंट है, वो भी आपको बताएंगे कि कौन कौन से थोड़े से इम्पोर्टेंट है, ताकि आपको थोड़ा सा आसानी रहे तैयारी करने में।
तो ये देखो पूरे के पूरे आप लेसन देखोगे, अगर आप देखो सात लेसन तो ये हैं सात और तीन ये है दस दस लेसन। और आपके सेक्शन सी में कितने हैं, एक दो तीन चार पाँच छः लेसन ये हैं, यानी टोटल लेसन आपके देखे जाएं तो उन्नीस हैं। एक तो आप उन्नीस लेसन करो, ठीक है, एक आप मात्र छः लेसन करो, वो भी इजी वाले छः लेसन करोगे तो छः में से भी आपके चार हो जाएंगे और चार ही आपको करने हैं। तो कोई सी भी यूनिट से कुछ भी उठाओ, कुछ भी लिखो। अब की बार ये नहीं है कि एक यूनिट से एक ही कंपलसरी है, दूसरी से भी कंपलसरी, तीसरी से भी। अब की बार आपके कोरोना के चलते हुए क्या किया है कि सारे के सारे जो सेक्शन हैं उनमें से कोई भी आप करो। तो आपको तैयारी जिन बच्चों ने कर ली वो तो अच्छी बात है, और जिन्होंने नहीं करी तो क्या उठाएंगे, सेक्शन बी उठा लेंगे। सेक्शन बी में आपके तीन लेसन है और सेक्शन डी ले लेंगे। सेक्शन डी में आपके तीन लेसन यानी छः ही लेसन करने हैं। तो इन छः लेसन में भी अपन ये देख लेंगे कि कौन सा कौन सा। देखो इसमें प्रवास का तो बिल्कुल इजी है, प्रवास का, आवास और प्रवास का, मानव बस्तियों का, नगरीकरण का और जनसंख्या वितरण का। अगर आपको ये भी जो जनसंख्या वितरण है ये थोड़ी सी लेंथी है। जनसंख्या वितरण में क्या है, आपको डेटा याद करने होंगे। इसमें से सौ परसेंट एक क्वेश्चन तो आता ही आता है। लेसन नंबर जो आठ है वो आपके ऊपर डिपेंड करता है कि आपकी कैपेसिटी कैसी है, डेटा अच्छे से याद कर सकते हो। जैसे लिंग अनुपात का डेटा हो गया, जनसंख्या घनत्व का डेटा हो गया, बहुत सारे डेटा हैं वो आपको राज्यवार बताने पड़ते हैं कि इस राज्य में ये है, इस राज्य में ये है। अगर आपको ये भी लगता है तो आपने क्या करना है, देखो प्रवास का कर लेना है। एक क्वेश्चन आपका प्रवास पे बनता है, दो क्वेश्चन आपके मानव बस्ती और नगरीकरण, इन तीनों में से एक क्वेश्चन सौ परसेंट आ जाएगा। इसके बाद में आपको चलना है सेक्शन डी में। तो सेक्शन डी में आपका विनिर्माण उद्योग इजी है, बहुत ही बढ़िया। और आपका अगर किसी ने अंतर्राष्ट्रीय व्यापार का कुछ भी नहीं, अंतर्राष्ट्रीय व्यापार में एक ही क्वेश्चन बनता है और छोटा सा ये लेसन है इसमें। और जो परिवहन है इसमें आपका सड़क परिवहन और रेलवे परिवहन ये दो इंपॉर्टेंट है, तो परिवहन भी आप कर सकते हो और अंतर्राष्ट्रीय व्यापार का भी। तो ये एक बार अच्छे से आपने याद कर लिए तो दो तो इसमें से हो जाएंगे। और एक देखो जनसंख्या घनत्व का अगर आपको थोड़ा सा हैवी लगता है तो इसकी बजाय आपको कौन सा करना है, इसकी बजाय आपने जैसे ये जो लेसन नंबर सोलह है खनिज तथा ऊर्जा के संसाधन, इसमें से एक क्वेश्चन आता है सौ परसेंट, अब की बार भी जरूर आना चाहिए। तो आप ये लेसन कर सकते हो इसके, इसको छोड़ के, जो जनसंख्या घनत्व इसको छोड़ के खनिज तथा ऊर्जा के संसाधन आप कर सकते हो। तो इसमें से एक लेसन आपका आ जाएगा।
और एक लेसन आपका विनिर्माण उद्योग से भी पक्का आएगा भाई, इसमें भी सौ परसेंट आने के चांस है। एक तो लेसन नंबर है आपका सत्रह इम्पोर्टेंट और एक खनिज तथा ऊर्जा संसाधन। दूसरा आपका इम्पोर्टेंट, वैसे तो अगर ये दो आप ना कर पाओ भाई, मानव बस्तियाँ और जो प्रवास है ये ना कर पाओ तो आप जनसंख्या का अकेला कर सकते हो। जो ये तीन लेसन है इनमें से भी तीन क्वेश्चन तो आपके आराम से आएंगे ही आएंगे, सौ परसेंट इनमें से तीन क्वेश्चन आपके आ सकते हैं। और एक तो आपको सभी को वो तो पूरी बुक में से आएंगे दो दो नंबर की, वो तो आपके ऊपर डिपेंड है कि आपको आते हैं या नहीं आते हैं उसके ऊपर। तो ये चीज़ है, ये यहाँ पे आपके चार क्वेश्चन कवर हो जाते हैं, यानी पाँच चार पाँच अगर आप लेसन अच्छे से तैयार करते हो अपने। और लेसन भी कैसे भाई, देखो एक बारी क्या करते हैं बच्चे, एक बारी पढ़ लिया हाँ ध्यान है, फिर एग्जाम में बैठते हैं तो वो सारी चीज़ें भूल जाते हैं। तो ऐसा ना करें, क्या करना है आपको अच्छे से अपने नोट्स तैयार करने। अगर नोट्स तैयार करने का टाइम भी नहीं है ना तो आपने बुक में से जो याद करोगे तो एक बारी और कुछ नहीं तो उसके हेडिंग ज़रूर करो याद, उसके हेडिंग याद करो और लिख के देखो उसको अच्छे से, और है मन में रिवाइज करो ताकि ध्यान रहे कि हाँ ये ये चीज़ें हैं और कन्फ्यूजन ना हो और अच्छे से। और भैया एग्जाम में बैठते ही बच्चे घबरा भी जाते हैं, एक एक आपको घबराने की ज़रूरत नहीं है। जैसे हमें हमेशा आपका हर हफ्ते या दस दिन में क्या लेती थी, टेस्ट लेती थी, तो आप यही सोचो कि हाँ मैडम ने ही टेस्ट लिए हैं, दिखाएं इसमें मेरे कितने नंबर आएंगे। आपको घबराने की ज़रूरत नहीं है और आराम से इजी से अपना क्या करना है, आपने एग्जाम देना है। जितना घबराओगे उतना क्या रहेगा, आपका कॉन्फिडेंस लूज हो जाएगा और आपकी जितना आता था आपको उसका भी फिफ्टी परसेंट कर पाओगे। कुछ तो आपको आता ही नहीं होगा और कुछ आएगा उसका भी फिफ्टी परसेंट करोगे। अगर आप कॉन्फिडेंस से करोगे हाँ सब कुछ आता है और मैं आराम से कर लूँगा, तो आप बहुत ही बढ़िया तरीके से दे पाओगे। तो इसमें आप पेपर देने का तरीका और आपको बता दें, कई बच्चों को पता ही नहीं होता कि एग्जाम में पेपर कैसे देते हैं कैसे नहीं। कई बार बच्चे क्या करते हैं, ब्लू पेन ही लेके जाते हैं और ब्लू पेन से जैसे क्वेश्चन नंबर एक है, क्वेश्चन नंबर दो है, क्वेश्चन नंबर तीन है, तो वो क्या कर देते हैं ऊपर से स्टार्ट कर देते हैं, चाहे उनको आधा ही आता हो। जैसे फर्स्ट क्वेश्चन है, फर्स्ट क्वेश्चन आ गया आपका धरातलीय संरचना में आ गया कि भाई हिमालय का कोई भी एक भाग है उसका वर्णन करो। हिमालय के जैसे भौतिक विभाग भी हैं और प्रादेशिक विभाजन भी है, तो इसमें आ गया कि हिमालय का प्रादेशिक विभाजन करो। तो बच्चे को हाफ आता है ना तो पहले इसी को करना शुरू कर देता है, कुछ तो आता है। तो क्या करता है, जैसे देखने वाला टीचर क्या करेगा, आपके एग्जाम चेक करेगा तो वो देखेगा, क्या देखेगा भाई इसने तो कोई खास नहीं लिख रखा। तो सबसे पहले तो आपने आराम से लंबी सांस लेके क्वेश्चन शुरू करने हैं। पहले तो सारा का सारा पढ़ो आराम से, और जो बेस्ट क्वेश्चन आए आपको, जैसे क्वेश्चन नंबर छः है जनसंख्या वितरण के ऊपर आ गया, तो क्वेश्चन नंबर छः आपको अच्छा आता है तो ये करो आप, क्वेश्चन नंबर एक को छोड़ के क्वेश्चन नंबर छः करो और उसको भी आप ब्लैक पेन लेके जाओ, हेडिंग आप ब्लैक पेन में डालो और जितना हो सके उतना आपने, ये तो पूरी की पूरी आपकी इंडियन Geography है, BA first year का जो मैटर है ये अपन जो डिस्कस कर रहे हैं, तो इसमें आपने कोशिश क्या करनी है कि इसमें आपने डायग्राम बनाना है इंडिया का, इसमें एक ही चीज़ बनेगी, इंडिया का ही डायग्राम बना, बनाना है और उसी में सारी चीज़ें दर्शानी है। जैसे लिंग अनुपात दर्शाना है तो आप राज्यवार लिंग अनुपात, ये नहीं कि भाई पूरे के पूरे अट्ठाईस राज्य का लिंग अनुपात दर्शाओ, या फिर कोई भी फसल है कि भाई फसल, तो उसमें आप दर्शा सकते हो एक आप अपना इंडिया का नक्शा बना के, और उसके साथ आप शायद अवेल वो भी है, अगर किसी से इंडिया का नक्शा अच्छे से ना बन पाए तो उसका एक खांचा टाइप में आता है, वो भी कई बार बच्चे लेके जाते हैं, उससे अच्छा फर्क पड़ता है। और पेंसिल अपनी साथ लेके चले भाई, जो भी डायग्राम बनाओ ना वो पेंसिल से बनाना है, पेन से नहीं, तो उससे भी आपके नंबर अच्छे आएंगे। क्योंकि एक तो आप डायग्राम बनाओगे और उसमें चार पांच चीज़ें भी अच्छे से दर्शा दोगे। जैसे आपने करना है, कोई क्वेश्चन आया है आपका कि गन्ना है, गन्ने का राज्यवार वितरण, तो आपने क्या करना है, डायग्राम बनाना है और इंडिया का डायग्राम बना के उसमें दर्शाना कि सबसे भाई ज़्यादा गन्ना कहाँ होता है, दूसरे नंबर पे कहाँ, तीसरे नंबर पे कहाँ, चौथे नंबर पे कहाँ है, सबसे ज़्यादा कहाँ। आप चार पांच भी दर्शा दोगे उसमें भी ये रहेगा कि हाँ बच्चे ने कुछ कर रखा है, डायग्राम है, और वो आपके अच्छे परसेंटेज में सहायक होंगे, आपकी परसेंटेज क्या होगी, अच्छी आएगी। तो ये था भाई आपका एग्जाम से रिलेटेड। और ब्लू पेन और आपकी पेंसिल होनी चाहिए और आपका एक स्केल भी होनी चाहिए। कई बार बच्चे लाइनिंग करते हैं तो लाइनिंग करने के लिए स्केल नहीं मिलती। और आपका एक ब्लैक पेन भी होना चाहिए, तो ब्लैक पेन से आपने हेडिंग बनानी है, अच्छी अच्छी हेडिंग बना के ब्लू पेन से उसमें लिखना है और बीच में आपको एक चित्र भी बनाना है और अच्छे से। और कई बच्चों का क्या है, आते हुए भी छूट जाता है कि ये बहुत ही इंपॉर्टेंट है कि कई बच्चों को पांचों के पांचों क्वेश्चन तो आते हैं लेकिन उनकी स्पीड इतनी नहीं हो पाती कि वो पूरे पांचों के पांचों क्वेश्चन करें। तो घड़ी अपने साथ बांध के लेके जानी है घड़ी, और ध्यान रखना कि प्रत्येक क्वेश्चन में आपको आधे घंटा लगेगा, यानी तीस मिनट में आपने कवर करना है। तो जितना आप घड़ी की तरफ देखोगे हाँ कितना टाइम हो गया, उतना ही जल्दी आप क्या करोगे, अपना जो पूरा का पूरा क्वेश्चन पेपर है वो कवर कर लोगे। कई बच्चे घड़ी भी बांध के नहीं जाते और कभी कई बच्चे देखते भी नहीं, आदत नहीं है कि कितना टाइम हो गया, तो वो पहले एक ही क्वेश्चन में एक घंटा लगा देते हैं, फिर बाद में पता चलता है अरे एक घंटा हो गया अभी तो एक ही लिखा, फिर वो हड़बड़ी करते हैं तो वो आधा अधूरा लिखना शुरू कर देते हैं कि पांचों क्वेश्चन नहीं होंगे। तो आपने कोशिश करनी है कि पूरे के पूरे तीस या पैंतीस मिनट में रिकवरी करने की अपने क्वेश्चन की। तो ये आपका क्वेश्चन से रिलेटेड था। तो जो हताश ना हुए, जिन बच्चों ने अभी भी कुछ भी नहीं, बुक भी उठा के नहीं देखी है ना, वो बच्चा भी अच्छे नंबरों से पास पास हो सकता है अगर वो मेहनत करेगा। अभी भी हफ्ते दस दिन के लिए भी अच्छी मेहनत करेगा तो वो बच्चा पास हो सकता है और अच्छे नंबरों से पास हो सकता है। तो उसके लिए देखो मैंने बताया है, आपने सेक्शन सी उठा लेना है, सेक्शन ना सेक्शन बी उठा लेना है। सेक्शन बी में वो उस बच्चे पे डिपेंड है कि उसका कौन सा पार्ट अच्छा है, क्योंकि देखो सौ परसेंट मैंने बता दिया कि जनसंख्या वाले में से आता है सौ परसेंट। एक आपका क्वेश्चन लेसन नंबर जो सोलह खनिज संसाधनों में से भी आएगा पक्का का पक्का, एक विनिर्माण उद्योग है इसमें से भी आपका आता है, और अंतर्राष्ट्रीय व्यापार पे भी कई बार आ जाता है।
क्वेश्चन। तो तीन तो मैंने लेसन ऐसे बता दिया कि तीन लेसन में से तीन क्वेश्चन तो आने ही आने हैं और आपने टोटल पाँच करने हैं। एक तो आपका जो है दो दो नंबर का होएगा और एक क्वेश्चन आपका प्रवास है या मानव बस्तियाँ, बिल्कुल ईजी है प्रवास का। प्रवास का तो अगर आपने पढ़ा भी नहीं है तो भी कर सकते हो, आपको पता है भाई प्रवास क्या होता है, कितने प्रकार होते हैं प्रवास के। और जो मानव बस्तियां हैं, आप खुद ऐसी जगह रहते हो क्योंकि अपना क्या है एरिया सारा का सारा रूरल एरिया है और जो ढाणियाँ वगैरह होती हैं वहाँ बच्चे रहते हैं, उनको पता है कि बस्तियाँ कितने प्रकार की हैं, नगरीकरण क्या होता है, ये अच्छे से आप समझ सकते हो। तो इसमें ये भी नहीं है कि भाई हमें कुछ समझ में नहीं आएगा या हमने तो क्लास ही नहीं ली, क्लास नहीं ली तो समझ में नहीं आएगा। आप बुक उठा के देखोगे और पढ़ोगे तो आपको सारी चीज़ें आसानी से समझ में आ जाएंगी। तो कोशिश तो ये करो कि जो मैंने ये तीन चार जो क्वेश्चन जो लेसन मैंने बताए हैं, इनमें आपने क्या करना है, अच्छे अच्छे से हो सके तो आप नोट्स बना लो लेसन वाइज या क्वेश्चन वाइज, भाई इसमें इतने क्वेश्चन होंगे, इसमें इतने क्वेश्चन होंगे। और लेसन चलो वो भी नहीं बना पाओ आप, भाई क्वेश्चन ना बना पाओ तो कम से कम पढ़ के और हेडिंग ज़रूर डालने हैं सारी चीज़ों की, और अपने मन में दोहरा के देखना है कि हाँ मेरे को आता है या नहीं आता है। कॉन्फिडेंस रखना है अपने आप पे और बिल्कुल भी घबराना नहीं है, अच्छे से एग्जाम देना है। तो आप सबको बेस्ट ऑफ लक मेरे तरफ से। और जो भी किसी बच्चे को डाउट होता है या फिर कोई क्वेश्चन की क्वेरी करनी है तो आप क्या करो, जो कमेंट है कमेंट में आप डाल सकते हो कि मैम ये कौन-कौन से जैसे लेसन मैंने बताए हैं तो इसमें से इम्पोर्टेंट कौन-कौन से क्वेश्चन हो सकते हैं। तो मेरे को टाइम लगेगा तो मैं आपको क्वेश्चन भी थोड़ा सा बता दूंगी, उससे भी थोड़ी सी आपको क्या रहेगी, आसानी रहेगी। तो धन्यवाद भैया आपको।